हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसके लिए ना तो आपको गैस जलाने की ज़रूरत है, ना ही एक्स्ट्रा मेहनत करने की। बहुत ही कम समय और कम सामान में मिठाई बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। यकीन मानिए, ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम मुरमुरे से बर्फ़ी बनाएंगे। इसको पफ राइस भी बोलते हैं। तो ये मैंने तीन कप लिया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इसकी मिठाई बनकर तैयार होती है। वीडियो को पूरा देखिएगा। तो मैंने तीन कप मिक्सर जार में पफ राइस डाल दिया है। इसको हम ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से। और ये लीजिए, मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल फाइन सा पाउडर बना लिया है। और ग्राइंड होने के बाद इसकी क्वांटिटी कम हो जाती है, तो इसको हम एक मिक्सिंग बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और इसके साथ ही हम इसमें बाकी की चीज़ें मिलाएंगे। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप नारियल का पाउडर, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। ये आपको इजीली किसी भी ग्रोसरी शॉप में मिल जाएगा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप मिल्क पाउडर। इससे बिल्कुल मावे वाला टेस्ट आएगा, मिठाई का टेक्सचर बिल्कुल मार्केट जैसा आएगा। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप के लगभग मिठास के लिए देसी खांड। आप यहाँ पर देसी खांड की जगह तगार का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मिश्री पीस का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप चीनी भी पीस कर ले सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी चीनी मत लीजिएगा, कच्ची चीनी हमारे हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती है। मिश्री हर जगह अवेलेबल होती है, तो आप मिश्री इस्तेमाल कर सकते हैं आधा कप। और मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया है मलाई वाला, तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसका हम डो लगाकर तैयार करेंगे। और दूध हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, एक साथ बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है, बहुत ज़्यादा दूध का इस्तेमाल इसमें नहीं होगा, तो थोड़ा थोड़ा करके ऐड करिएगा। दो तीन पिंच के लगभग में हम इसमें इलायची का पाउडर भी डाल देंगे, जिससे कि मिठाई का टेस्ट अच्छा आए। आप इसमें ड्राई फ्रूट पीस कर डाल सकते हैं। और इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध हमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। और ये लीजिए, मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर आया, बिल्कुल मावे जैसा लग रहा है। और इसको मिक्स करने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया था, तो उसमें आधा दूध बच गया है, यानी कि एक चौथाई कप के लगभग में दूध का इस्तेमाल हुआ है। तो बाज़ार वाली बर्फ़ी को लुक देने के लिए मैं इसमें फूड कलर मिला रही हूँ, यानी कि दो कलर की बर्फ़ी बनाने वाली हूँ। तो आधा मिक्सर मैंने निकाल कर साइड में रख दिया और आधा में मैं मिला रही हूँ ऑरेंज फूड कलर। आप इसमें कोई भी फूड कलर मिला सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, या फिर फूड कलर को स्किप कर सकते हैं, सिर्फ एक कलर की भी ये मिठाई बना सकते हैं। और फूड कलर को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लीजिए, मैंने फूड कलर को अच्छे से मिक्स कर दिया है, तो इसको अभी हम रखते हैं साइड में। तो बर्फ़ी को सेट करने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर केक टिन। आप कोई भी गहराई वाले बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। और इसको मैंने घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया है ताकि बर्फ़ी इसमें से इजीली निकल जाए। तो अब मैं इस केक टिन में डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता और बादाम, ताकि ड्राई फ्रूट भी बर्फ़ी में अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए, मैंने इसके नीचे डाल दिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे बर्फ़ी का मिक्सचर। तो इसको हम हल्का सा इस तरीके से फ्लैट कर देंगे। तो पहले मैं ऑरेंज वाला डाल रही हूँ, इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पहले केक टिन के अंदर। इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे वाइट पार्ट, जिसमें हमने कलर नहीं मिलाया है। और इसको भी हम केक टिन के चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड करके डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
और इसके बाद हम इसको स्पैचुले की सहायता से अच्छे से प्रेस कर देंगे चारों तरफ से बराबर करके इस तरीके से। और ये देखिए मैंने इसको स्पैचुले से अच्छे से दबा दिया है। और अब हम इसको करीब 10 मिनट के लिए रखेंगे फ्रिज में सेट होने के लिए, या फिर आप इसको 20 मिनट के लिए ऐसे ही रख सकते हैं पंखे के नीचे। तो 10 मिनट के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल दिया। आप देख सकते हैं बर्फ़ी हमारी अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम इसके चारों तरफ से इस तरीके से चाकू लगा देंगे ताकि हमारी बर्फ़ी इजीली निकल जाए। और इसके बाद हम इसके ऊपर प्लेट रखेंगे और इसके बाद इसको उल्टा कर देंगे और ऊपर से हल्का सा इस तरीके से हम टैप टैप कर देंगे, यानी कि थपथपा देंगे। और इसके बाद हम मोल्ड को सावधानी से उठा लेंगे और ये हमारी बर्फ़ी निकल गई है। और इसके बाद हम इसको अपने मनपसंद के पीसेस में कट कर लेंगे। तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा छोटा थोड़ा सा बड़ा रख सकते हैं। मैं इसको बड़े बड़े शेप में कट कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली ये बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। जब आप इसे ट्राई करेंगे तो आप खुद मुझे कमेंट में बताएंगे। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनकर तैयार हुई है, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है। बनाना कितना आसान है आपने देखा ही, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं इसको आपको तोड़कर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। एक बार आप इसे ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपकी रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, आप इस mithai को ज़रूर ट्राई करें और इसे ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं आपकी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी, ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में।